नमस्कार, 10 Minute Kitchen में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे गाजर वाला राई का पानी। कई जगह इसे कांजी भी कहा जाता है। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। तो आइए देखते हैं राई वाला गाजर का पानी बनाने के लिए किस किस इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत पड़ेगी।
Gajar ki kaanji बनाने के लिए हमने 250 ग्राम गाजर को छील के अच्छी तरह से धो के साफ करके ले लिया है। हम 1 लीटर पानी में कांजी बनाएंगे, इसलिए हमने 250 ग्राम गाजर ली है।
अगर आपको कांजी ज़्यादा बनानी है तो गाजर और पानी ज़्यादा ले लें।
अब हम इसको काट के इसके टुकड़े करेंगे।
पहले हम इसके दो टुकड़े करेंगे। अब इसे एक टुकड़े को उठाएंगे और इसके पतले पतले टुकड़े काट लेंगे।
हमें इतने पतले टुकड़े करने हैं और ये बीच का पोर्शन हम निकाल देंगे इसमें से।
हमारी गाजर थोड़ी मोटी है, इसलिए हम इसको काट के निकाल रहे हैं। अगर आप पतली गाजर लाते हैं तो बीच का पोर्शन निकालने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। इसी तरह से हम बाकी की गाजर भी काट लेते हैं।
हमने गाजर के टुकड़े कर लिए हैं, देखिए इस तरह के। अब हम कटी हुई गाजर को इस बाउल में रख लेंगे। हमारे यहाँ गाजर का राई वाला पानी अधिकतर त्योहारों पे बनाया जाता है, क्योंकि त्योहारों पर हम पकवान खाते हैं, भारी भारी पकवान खाते हैं, तो डाइजेशन की समस्या हो जाती है। ये गाजर का राई वाला पानी डाइजेशन के लिए बहुत अच्छा होता है और त्योहारों पे पकवान के साथ इसे भी परोसा जाता है। अब इसको तो हम रख देंगे साइड में। आइए आगे का स्टेप देख लेते हैं। अब हम 1 लीटर पानी लेंगे और पानी को इस भगोने में डालेंगे।
अब हम भगोनी को गैस पे चढ़ाएंगे और पानी को उबाल लेंगे। वैसे तो आप ठंडे पानी में भी कांजी बना सकते हैं, लेकिन अगर पानी गर्म कर लेंगे तो ये 2 दिन में उठ के तैयार हो जाता है। ठंडे पानी में 3 दिन लग जाते हैं। पानी खौल गया है। अब हम गैस को ऑफ कर देंगे और भगोनी को नीचे रख देंगे। पानी को थोड़ा ठंडा होने देंगे। आइए अब हम मसाले देख लेते हैं।
एक लीटर पानी की कांजी बनाने के लिए हमने 50 ग्राम राई ली है। हमें राई लेनी है,
सरसों नहीं लेनी है। सरसों और राई में थोड़ा सा अंतर है। सरसों थोड़ी बड़ी होती है और राई छोटी होती है। ये देखिए,
अब हम इस राई को मिक्सी के जार में डालेंगे। हमने राई को भूना नहीं है। अब इसको पीस लेंगे। हमने राई को पीस लिया है। देखिए, इस तरह से हमें पीसनी है। ऐसे एकदम बारीक पाउडर नहीं बनाना है, दाने हमारे एक दो टुकड़ों में टूट जाएं। कांजी बनाने के लिए हमने कांच का एक जार लिया है। अगर आपके पास कांच का जार नहीं है तो आप प्लास्टिक का भी ले सकते हैं, और अगर आपके पास मिट्टी की मटकी है तो उसमें भी कांजी का पानी बहुत अच्छा बनता है। इस जार में हम कटी हुई गाजर डाल देंगे। अब हम इसमें 10 ग्राम सफेद नमक डालेंगे, 10 ग्राम काला नमक डालेंगे और 10 ग्राम सेंधा नमक डालेंगे। अगर आपके पास काला नमक और सेंधा नमक नहीं है तो सिर्फ सफेद नमक भी डाल सकते हैं, उससे भी कांजी बहुत अच्छी बनती है। इसमें 7 ग्राम काली मिर्च डालेंगे, दरदरी कुटी हुई।
दरदरी कुटी हुई काली मिर्च डालने से कांजी के पानी का थोड़ा खट्टा थोड़ा तीखा टेस्ट बहुत स्वादिष्ट लगता है।
इसमें 10 ग्राम हल्दी पाउडर डालेंगे, इससे कलर भी अच्छा आता है। हल्दी तो सभी जानते हैं हेल्थ के लिए बहुत अच्छी होती है। 2 पिंच हींग डालेंगे। हमने जो राई पीसी है, अब पिसी हुई राई इसमें डाल देंगे। पानी राई से ही खट्टा होता है और राई का पानी पेट के लिए बहुत अच्छा होता है। इन सब चीजों को हम इसमें मिक्स कर देंगे। हमने जो 1 लीटर पानी गर्म किया था, अब ये बिल्कुल ठंडा हो गया है। देखिए, हल्का गुनगुना है। हमें ज्यादा गर्म पानी कांजी में नहीं डालना है, हल्का गुनगुना डालना है। अब हम इसमें ये पानी डाल देंगे। पानी डालने के बाद हम इसको थोड़ा चला देंगे। नमक आप टेस्ट के अकॉर्डिंग भी डाल सकते हैं। अगर आप ज्यादा नमक खाते हैं तो थोड़ा बढ़ा भी सकते हैं। अब इसे हम साफ सूती कपड़े से ढक के और धूप में रख देंगे।
अगर आपके यहाँ धूप नहीं आती है तो आप रसोई की खिड़की के नीचे रख दें, उसमें एक दिन ज़्यादा लगेगा, दो दिन की जगह तीन दिन में पानी उठ जाएगा।
कपड़े को इस पे हम बांध देंगे अच्छी तरह से। ये देखिए, इस तरह से गांठ लगा के और इसको रख देंगे।
हमारे यहाँ धूप आती है इसलिए हम इसको धूप में रखेंगे। धूप में ये दो दिन में ही उठ जाएगा।
गाजर के पानी को रखे हुए दो दिन हो गए हैं, आइए चेक कर लेते हैं।
हमारा गाजर का पानी खूब खट्टा हो गया है, खट्टी खट्टी महक आ रही है इसमें से।
अब हम इसको चला लेंगे। ये देखिए,
आप इसको ऐसे भी पहचान सकते हैं, जब ये पानी उठ जाता है तो इसका कलर बिल्कुल चेंज हो जाता है, ये बिल्कुल पीला पीला दिखने लगता है।
अब ये सर्व करने के लिए बिल्कुल तैयार है।
इसके अंदर जो गाजर पड़ी हुई है ये भी खट्टी हो जाती है और खाने में बहुत टेस्टी लगती है।
हम इसको सर्व करेंगे। गाजर के टुकड़े खाने हैं तो इसमें गाजर के टुकड़े डालिए। बिना गाजर के टुकड़े के भी ये पानी पिएंगे तो ये बहुत फायदा करेगा। ये हमने गाजर के टुकड़े डाल दिए हैं, ये बहुत टेस्टी लगते हैं। आठ दिन तक तो आप इसे बाहर रख के पी सकते हैं। अगर आपको ज़्यादा दिन तक पीना है तो आप और भी ज़्यादा पानी तैयार कीजिए। जब ये बिल्कुल उठ जाए, खट्टा हो जाए, उसके बाद बोतलों में भर के फ्रिज में रख दीजिए, तो आप एक डेढ़ महीने तक इस पानी को पी सकते हैं। आपने देखा गाजर वाला राई का पानी बनाना कितना आसान है। इस होली पे आप जरूर बनाइए, खुद भी पिएं और मेहमानों को भी पिलाएं। मिलते हैं ऐसे ही एक और अच्छे वीडियो के साथ। तब तक आप अपना ध्यान रखना। Bye bye.